इस वीडियो में हम आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाए हैं। ये जो टॉपिक है हमने आपके सिलेबस में कंप्यूटर पोर्शन से लिया हुआ है और इनको जानना आपके लिए ज़रूरी है। तो वीडियो को एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी जरूर करें चैनल को सपोर्ट करने के लिए। दोस्तों ये जो क्वेश्चंस रहेंगे ये आप मानिए कि एक क्विज के तौर पे रहेंगे। जो मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा आप पहले कोशिश करेंगे इनका आंसर देने की, उसके बाद मैं आपको आंसर भी बताऊंगा और इन क्वेश्चन से रिलेटेड और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करेंगे पहले क्वेश्चन से। आपकी स्क्रीन पे हमारा पहला क्वेश्चन है, Which of the following computer virus spread mostly through spam and infected websites? आपको बताना है इनमें से कौन सा कंप्यूटर वायरस ज़्यादातर स्पैम से फैलता है, यानी स्पैम लिंक से फैलता है, या फिर इन्फेक्टेड वेबसाइट से फैलता है। ऑप्शन है आपके पास polymorphic virus, metamorphic virus, datamorphic virus या फिर वेब मॉर्फिक वायरस। शाबाश दोस्तों, आपने अपना आंसर लिखें। देखते हैं किस किस का आंसर सही होता है इस क्वेश्चन के लिए। वो कौन सा वायरस है जो कि ज़्यादातर स्पैम और इन्फेक्टेड वेब वेबसाइट से फैलता है? तो I hope कि आपने आंसर लिखा होगा। इसका जो सही आंसर है वो है पार्ट ए, पॉलीमॉर्फिक वायरस ज़्यादातर स्पैम और इन्फेक्टेड वेबसाइट से फैलता है। दोस्तों जब हम बात करते हैं पॉलीमॉर्फिक वायरस की, तो जो पहला नॉन पॉलीमॉर्फिक वायरस था उसका नाम था 1260 और वी टू पी एक्स। दोस्तों इसके अलावा ये जो वायरसेस हैं यानी पॉलीमॉर्फिक वायरस, इसको क्रिएट किया गया था 1990 में। दोस्तों जब हम पॉलीमॉर्फिक वायरस की बात करते हैं तो ये एक बहुत ही हार्मफुल और डिस्ट्रक्टिव वायरस मालवेयर माना जाता है, क्योंकि ये अपने आप को डिटेक्ट ना होने के लिए मॉर्फ करता है और ख़ुद की आइडेंटिफिकेशन को ये चेंज करता रहता है ताकि ये एंटीवायरस से डिटेक्ट ना हो जाए, और इसको डिटेक्ट करना एंटीवायरस के लिए बहुत ही मुश्किल होता है। दोस्तों जो और एग्जाम्पल्स हैं पॉलीमॉर्फिक वायरस की, इनमें है U R S N I F, ये एक पॉलीमॉर्फिक वायरस है। इसके अलावा Virlock, V I R L O C K, Virlock, ये भी एक पॉलीमॉर्फिक वायरस है। इसके अलावा और एक है वॉबफस, V O B F U S, ये भी एक पॉलीमॉर्फिक वायरस है। और bagel, B A G L E, ये भी एक पॉलीमॉर्फिक वायरस है।
हमारा आज का दूसरा क्वेश्चन है, which of the following was the first boot virus. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा पहला बूट वायरस था। ऑप्शन है आपके पास किलर डिस्क, ब्रेन, हार्ट या फिर किडनी। दोस्तों अपना अपना आंसर लिखें, बताइए कि पहला बूट वायरस इनमें से कौन सा कंप्यूटर वायरस था, किलर डिस्क, ब्रेन, हार्ट या फिर किडनी। देखते हैं किस किस का आंसर सही होगा। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है दोस्तों पार्ट बी, ब्रेन। ये पहला बूट वायरस जो है डिटेक्ट किया गया था। दोस्तों जब हम बूट वायरस की बात करते हैं या फिर बूट सेक्टर वायरस की बात करते हैं तो ये वो वायरस होता है जो आपके कंप्यूटर को स्टार्ट होने में प्रॉब्लम करता है। बूट करने का मतलब होता है कंप्यूटर का स्टार्ट होना। तो इस वायरस का काम होता है कंप्यूटर की बूटिंग में प्रॉब्लम को क्रिएट करना, चाहे फिर वो डॉस सेक्टर हो या फिर वो मास्टर बूट रिकॉर्ड हो। दोस्तों अब हम बात करते हैं ब्रेन बूट वायरस की। तो इस वायरस को बनाया गया था 1986 में और इसको क्रिएट किया था पाकिस्तान के दो भाइयों ने, जिनमें से एक का नाम था अमजद फारूक अलवी और दूसरे का नाम था बासित फारूक अलवी। इनको अलवी ब्रदर्स भी कहा जाता है। इन्होंने ही ये बूट वायरस को बनाया था। दोस्तों यहाँ पर यह भी कहना चाहूँगा कि इस बूट वायरस को या इस ब्रेन वायरस को लाहौर ब्रेन या फिर पाकिस्तानी ब्रेन भी कहा जाता है। और ये जो अलवी ब्रदर्स थे ये उस टाइम सिर्फ उन्नीस साल के थे जब उन्होंने ये वायरस को बनाया था। दोस्तों यहाँ पर यह भी कहना चाहूँगा कि इस बूट वायरस को या इस ब्रेन वायरस को लाहौर ब्रेन या फिर पाकिस्तानी ब्रेन भी कहा जाता है। और ये जो अलवी ब्रदर्स थे ये उस टाइम सिर्फ उन्नीस साल के थे जब उन्होंने ये वायरस को बनाया था। हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और आप आंसर देने की कोशिश करेंगे। Which computer virus is also called as cavity virus. आपको बताना है कि इनमें से किस कंप्यूटर वायरस को कैविटी वायरस भी कहा जाता है। ऑप्शन है आपके पास space filler virus, creeper virus, boot virus या फिर नन ऑफ these. शाबाश दोस्तों, अपना अपना आंसर लिखिए, बताइए कि कैविटी वायरस किस वायरस को इनमें से कहा जाता है। दूसरा नाम है ये कैविटी वायरस का, space filler, creeper virus, boot virus या फिर नन ऑफ these. कोशिश कीजिए।
तो इसका जो सही आंसर रहेगा, कैविटी वायरस का दूसरा नाम है स्पेस फिलर वायरस। दोस्तों जब हम कैविटी वायरस या फिर स्पेस फिलर वायरस की बात करते हैं तो ये इतना हार्मफुल जो वायरस है नहीं होता है, क्योंकि ये आपके किसी भी फाइल को अफेक्ट नहीं करता है, इन्फेक्ट नहीं करता है। इसका जो काम होता है, जो आपके कंप्यूटर में खाली स्पेस होगी तो उस खाली स्पेस को ये भरता है, यानी जो आपकी मेमोरी होगी कंप्यूटर में ये उस मेमोरी को फिल अप करता है। दोस्तों जब हम स्पेस फिलर वायरस या फिर कैविटी वायरस की एग्जाम्पल की बात करते हैं तो इसमें जो अर्ली स्पेस फिलर वायरस पाया गया, एक का नाम था ली हाई। तो ली हाई एक स्पेस फिलर वायरस था। हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है which of the following computer virus is a rootkit virus. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा वायरस जो है वो रूट किट वायरस है। ऑप्शन है आपके पास हैकर डिफेंडर, स्टकनेट, ज़ुइयस या फिर ऑल ऑफ these. शाबाश दोस्तों, आंसर लिखें अपना अपना। रूट किट वायरस इनमें से कौन सा वायरस है? इसका जो सही आंसर रहेगा वो है part D, all of these, यानी हैकर डिफेंडर, स्टकनेट, ज़ुइयस जो हैं ये सारे रूट किट वायरसेस हैं। दोस्तों जब हम बात करते हैं रूट किट वायरस की तो रूट किट वायरस एक ऐसा वायरस है, एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसको इंस्टॉल करने पर आपके कंप्यूटर का पूरा जो एक्सेस है वो हैकर के पास चला जाता है। यानी हैकर जो है आपके कंप्यूटर में कुछ भी कर सकता है, वो आपकी कंप्यूटर की सेटिंग को चेंज कर सकता है, आपकी फाइल्स को डिलीट कर सकता है, आपके कंप्यूटर को चला सकता है। इस वायरस से या फिर इस सॉफ्टवेयर से जो हैकर होता है वो दूर बैठकर आपके कंप्यूटर की पूरी कमांड लेता है। तो इस सॉफ्टवेयर से, इस वायरस से आपके कंप्यूटर की जो कमांड है वो दूर बैठा हैकर जो है उसको कंट्रोल करता है। दोस्तों जब हम रूट किट वायरस की बात करते हैं तो सबसे पहले इसको प्रोग्राम किया गया था 1990s में और रूट किट वायरस को बनाया था स्टीवन स्टीवन डैक और लैन डेविस ने। लैन डेविस और स्टीवन डैक ने इस रूट वायरस को बनाया था, कोड किया था। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। हम कल आपके लिए और एक वीडियो लाएंगे जो कि टाइप्स ऑफ कंप्यूटर वायरस से रिलेटेड रहेगी। उम्मीद करूंगा कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों हम मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।